हेलो दोस्तों, welcome you all. एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की क्लास में हम सीखेंगे Tally Prime में budget के बारे में कि budget क्या होता है और Tally Prime में budget कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि हमने एक एम एस वर्ड में budget के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। इसमें लिखा हुआ है कि budget क्या होता है, आप पढ़ सकते हो। दोस्तों अभी हमने एक budget है, हमारे तीन लाख रुपये का फंड है और हमने यहाँ पे एलोकेट करा है कि इस budget को जो तीन लाख रुपये हमारा फंड है इसको कैसे कैसे यूज़ करेंगे। तो हमने इसमें देखा है कि हम पूरे फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस में सैलरी के ऊपर हम साठ हज़ार रुपये खर्चा करेंगे, एडवर्टाइजमेंट में फोर्टी फोर थाउजेंड, रेंट पे हमें एक लाख अस्सी हज़ार रुपये खर्चा करना है, इंटरनेट पे हमें टेन थाउजेंड रुपीज़ करना है और पानी के बिल पर वाटर एक्सपेंस हमें छः हज़ार रुपये करना है। इस तरह से हम तीन लाख जो हमारे पास फंड अभी पड़ा हुआ है इसको पूरे साल हम यूज़ कर सकते हैं। तो हमने budget बना लिया सारे खर्चों का। दोस्तों budget हमें हेल्प करता है कि जो हम एक्चुअल एक्सपेंस करते हैं उसको जो हमने budget बनाया है उसको कंपेयर करने में, ताकि हमारे एक्चुअल एक्सपेंस budget को क्रॉस ना कर पाए। कि अगर एक्चुअल एक्सपेंस budget से ज़्यादा हो जाएगी तो बाकी का जो हमने budget बनाया है वो बिगड़ जाएगा ना हमारा। तो इसको सिर्फ वो होल्ड करने में, कंपेयर करके होल्ड करने में हेल्प करता है। तो दोस्तों देखते हैं Tally Prime में इसकी वर्किंग कैसे होती है। तो सबसे पहले टैली ओपन करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्रिएट के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आप शो मोर पे जाओगे तो आपको budget का ऑप्शन यहाँ एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखो आ गया budget का ऑप्शन और यहाँ पे आपको एक एक करके सारे के सारे budget बनाने हैं। तो सबसे पहला budget है हमारा सैलरी का, तो हमने लिखा है हमें सैलरी। पीरियड हमारा एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च पूरे फाइनेंशियल ईयर का है। ग्रुप का इसमें भी कोई रोल नहीं है तो नो रहेगा, लेजर इसका येस रहेगा आपका। उसके बाद यहाँ पे ऑल्ट सी करना है और आपको सैलरी लिखना है। सैलरी आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंस है और इसको कंट्रोल ए से सेव करना है। ऑन क्लोजिंग बैलेंस पे आपको बनाना है और budget आपका कितना अमाउंट है साठ हज़ार रुपये, आपने सिंपल ये बना दिया। इसके बाद जो सेकंड है आपका एडवर्टाइजमेंट, आपको वो बनाना है। इसका पीरियड भी एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च ले लेते हैं। लेजर यस हो जाएगा। फिर आपको ऑल्ट सी करके बनाना है एडवर्टाइजमेंट, ये भी खर्चा होगा, क्लोजिंग बैलेंस पे रहेगा आपका और इसका budget है फोर्टी फोर थाउजेंड का। इसके बाद जो थर्ड है हमारा रेंट, ये भी फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहेगा। ग्रुप नो रहेगा, लेजर यस रहेगा आपका।
सिंपल आपको बनाना है रेंट, रेंट आपका खर्चा होगा और क्लोजिंग बैलेंस पे, और इसका बैलेंस जो budget है हमारा एक लाख अस्सी हज़ार रुपये है। इसके बाद जो फोर्थ हमारा है इंटरनेट, तो आपने बनाया इंटरनेट का budget, ये भी पूरे फाइनेंशियल ईयर का है, तो एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च आ जाएगा, लेजर यस रहेगा। यहाँ पर भी आप बनाओगे इंटरनेट, ये भी खर्चा हो जाएगा और क्लोजिंग बैलेंस पे, और इसका जो बैलेंस है वो है टेन थाउजेंड। सेम दोस्तों इसी तरह आपको एक budget और बनाना है जो एग्जांपल पे गिवन है वाटर का, ये भी हमने पूरे साल के लिए बनाया है, ये भी क्लोजिंग बैलेंस पे रहेगा हमारा, और ये एक अमाउंट है इसका सिक्स थाउजेंड। दोस्तों अभी तक हमने पूरे साल के लिए कुछ एक्सपेंस उनका budget बना लिया। अब दोस्तों आप इस पूरे फाइनेंशियल ईयर में इन सारे खर्चों की एंट्रीज तो पास करोगे, तो हम कुछ एंट्री पास कर लेते हैं, फिर हम कंपेयर करेंगे हमारे budget को एक्चुअल एक्सपेंस से। तो कुछ हम वैसी एंट्री पास कर लेते हैं इन सब की। जैसे मान लो कि एक एंट्री हमने पास कर दी, जैसे सैलरी की है ना, तो हमने पेमेंट में एंट्री पास कर दी, हमने सैलरी बनाया तो we R S में एक बीस हज़ार का हमने एक एंट्री पास कर दी, और एक सैलरी की एक और एंट्री पास कर देते हैं, हम डेट चेंज कर देते हैं, एक दस हज़ार की एक एंट्री और पास कर दी। ये सिर्फ समझा रहा हूँ आपको मैं। इसके अलावा एक एंट्री और पास कर लेते हैं, जैसे हमने डेट चेंज कर लेता हूँ मैं एक दस, और हमने एडवर्टाइजमेंट की एंट्री पास कर दी पचास हज़ार के, हमने एक लमसम एंट्री पास कर दी है ताकि थोड़ा टाइम बच पाए। उसके बाद एक रेंट की एंट्री पास कर दी, इसकी भी एक ही एंट्री पास कर देता हूँ मैं, एक लाख पचास हज़ार कर दिया मैंने, और ये हमने कर दिया था, हमने पे कर दिया एक ग्यारह तक फॉर एग्जांपल, एक कंबाइंड एंट्री पास कर दी है हमने। इसी तरह एक एंट्री पास करते हैं इंटरनेट की, इसकी डेट भी चेंज कर लेते हैं, मान लो एक बारह तक हमने पे कर दिया इंटरनेट का खर्चा आठ हज़ार रुपये, और एक पानी का खर्चा भी पे कर लेते हैं, वाटर एक्सपेंस, ये हमने पचपन सौ पे कर दिया। ये हम एज्यूम कर रहे हैं सारा। अब दोस्तों ये रूटीन खर्चे जो आपने करे होगे, मैंने कंबाइंड एंट्री पास कर दी है, आप हर महीने एंट्री पास करोगे। अब हमें क्या करना है, जो अपने एक्चुअल खर्चे करे हैं इसको जो आपने budget बनाया था उसे कंपेयर करना है और देखना है कि budget के अकॉर्डिंग आप खर्चे कर रहे हो। ऐसा तो नहीं है कि आप खर्चे ज़्यादा कर रहे हो और budget कम है आपका। अब इसको चेक कैसे करोगे, तो सिंपल तरीका चेक करने का, आपको पी एंड एल पे जाना है, प्रॉफिट एंड लॉस पे जाना है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस में जाना है, और यहाँ पे आपको मिलेगा budget वेरिएंस का ऑप्शन। देखो ये रहा, आपको सिंपल इस पर जाना है। तो देखो सारे के सारे जितने भी अपने budget बनाए थे सब कुछ शो कर रहा है यहाँ पर। अब एक एक करके चेक करते हैं। तो सबसे पहला budget था हमारा सैलरी का, सैलरी पे आते हैं तो देखो दोस्तों, वो बता रहा है आपको budget यहाँ पर जो सैलरी का आपने budget बनाया था बनाया था साठ हज़ार रुपये का, और अभी तक आप कितना खर्चा कर चुके हो इसके ऊपर, आप तीस हज़ार रुपये खर्चा कर चुके हो। और कितने टाइम तक, एक अप्रैल से लेकर एक दस तक। और वो बता रहा है कि फ़ंड कितना बचा हुआ, तीस हज़ार रुपये बचा हुआ आपके पास। तो आपको देखना है कि फ़ंड के अकॉर्डिंग आपको आगे भी खर्चे करने हैं, क्योंकि महीने अभी आपके पड़े हुए चार महीने, तो ये करना है। इसी तरह दूसरा budget भी देख लेते हैं, एक budget और चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम चेक करते हैं अपना सैलरी का budget. आपने सैलरी पे एंटर पास करा, ये सैलरी तो हम चेक कर चुके, दूसरा चेक करते हैं। अब हम करते हैं रेंट का budget चेक। रेंट पे देखो वो बता रहा है कि आपने budget जो बनाया था एक लाख अस्सी हज़ार का बनाया था और आप एक लाख पचास हज़ार खर्चा कर चुके हो, और आप एक अप्रैल से लेकर एक दिसंबर तक अपने खर्चा कराए। तो अभी चार महीने बचे हुए हैं और फंड सिर्फ इतना बचा हुआ है। आप इसी तरह खर्चा करते रहोगे तो हो सकता है कि आपका जो budget आपने बनाया वो क्रॉस हो जाए, तो आपको खर्चे भी थोड़ा होल्ड करना पड़ेगा। इसी तरह बाकी budget भी चेक कर सकते हो आप। जैसे आपने चेक करा इंटरनेट का, इसका जो budget बनाया था हमने दस हज़ार रुपये और अभी तक आप खर्चा कर चुके हो eight thousand eighty percent, twenty percent ये आपका बैलेंस बचा हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने budget को चेक कर सकते हो, अपने एक्चुअल एक्सपेंस को अपने budget से कंपेयर कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आपके एक्चुअल खर्चे ज़्यादा हो रहे हो रहे हैं, budget उसका कम है, तो आपको अपने एक्चुअल खर्चों पे थोड़ा होल्ड करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये budget की वर्किंग है, I hope आपको समझ में आई हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब हमारे चैनल को करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you very much.